हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका SbG Channel में। तो दोस्तों इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं विक्रम यूनिवर्सिटी उज्जैन के first year, second year, third year के एडमिट कार्ड किस तरह से डाउनलोड करना है, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे कि एडमिट कार्ड जो प्रवेश पत्र है वो किस तरह से हमको डाउनलोड करना है। पूरा का पूरा एक एक स्टेप बाय स्टेप हम देखेंगे। तो उससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगा दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना है, साथ ही बेल आइकन होता है उसे भी दबा लें। अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, कोई प्रॉब्लम आती है तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना। तो चलिए दोस्तों वीडियो को करते हैं शुरू और हम जानते हैं कि विक्रम यूनिवर्सिटी के फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर के जो एडमिट कार्ड और जो प्रवेश पत्र होते हैं उसको किस तरह से डाउनलोड करना है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको आ जाना होगा इस Official website पर। इस Official website का नाम है दोस्तों Vikram university M P online dot nic dot in. तो दोस्तों सबसे पहले आ जाना होगा M P online Vikram university पर और इसका जो डायरेक्ट लिंक है डायरेक्ट आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर आप इस वेबसाइट पर डायरेक्टली आ जाना, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। नीचे लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ पर जाकर आ सकते हैं दोस्तों। ओके, अब आपको क्या करना है दोस्तों, दोस्तों अब आपको क्या करना है, यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आना है और थोड़ा सा आप नीचे आओगे तो यहाँ पर एक लिंक दिखाई देने वाला है। यहाँ पर कॉमन सर्विस वाले टैब में आपको एक लिंक दिखाई देगा दोस्तों, डाउनलोड एडमिट कार्ड। तो इस लिंक पर आपको ओके कर देना है, डाउनलोड एडमिट कार्ड वाले लिंक पर आपको ओके कर देना होगा। तो यहाँ से हम अप्लाई पर ओके करेंगे और हमारे सामने आ जाए कुछ इस तरह का इंटरफेस। इसमें क्या दिया गया है वो हम देख लेते हैं दोस्तों एक एक करके। तो इसमें दिया गया है सबसे पहले Vikram university Ujjain admit card. यहाँ पर आपको लिखा है प्लीज़ एंटर एनरोलमेंट नंबर। यहाँ पर आपको अपना एनरोलमेंट नंबर होता है, तो अपना जो एनरोलमेंट नंबर अप्लाई करना है यहाँ पर। यहाँ पर आपको अपना सेमेस्टर सेलेक्ट करना है, किस सेमेस्टर का है, यानी कि सेमेस्टर का मतलब है आप कौन सी ईयर में, फर्स्ट ईयर में हो, सेकंड ईयर में हो या थर्ड ईयर में हो, कि कौन सा डाउनलोड करना चाहते हैं, फर्स्ट ईयर का या सेकंड ईयर का या थर्ड ईयर का। तो आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना होगा दोस्तों। जैसा कि मैं आपको बता देता हूँ, अगर सेमेस्टर वाले स्टूडेंट है तो सेमेस्टर को सिलेक्ट कर सकते हैं, और अगर दोस्तों, और अगर दोस्तों जो प्राइवेट वाले स्टूडेंट हैं वो प्राइवेट को सिलेक्ट करें, जैसे फर्स्ट ईयर प्राइवेट है, सेकंड ईयर प्राइवेट है, थर्ड ईयर प्राइवेट है, तो उसको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना। अगर आप first year, second year, third year में से इनमें से कोई भी एक आती है तो उसको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ से मैं एक दोस्तों सिलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे एग्जांपल के तौर पर आपको यहाँ से मैंने सिलेक्ट कर लिया। अब आता है एक next step, select status. Select status में आपको क्या सिलेक्ट करना है, तो दोस्तों इसमें आपको क्या सिलेक्ट करना है सिलेक्ट स्टेटस में कि आप रेगुलर के अंतर्गत आते हो या ए टी के टी से अप्लाई किया है या प्राइवेट से अप्लाई किया है, जिसका आप फॉर्म में अप्लाई करना चाहते हो उसका आप एडमिट कार्ड आप डाउनलोड करना चाहते हो वो आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ से एक रेगुलर एग्जाम्पल के तौर पर रेगुलर यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ।
ओके, अब आपको यहाँ से क्या करना है दोस्तों, गो जियो गो लिखा है, यहाँ पर आपको ओके करना है। गो पर ओके करोगे और जैसे ही आप गो पर ओके करोगे आपके सामने नेक्स्ट इंटरफेस आ जाएगा। तो चलिए दोस्तों, एक कैंडिडेट का मैं यहाँ पर डाल देता हूँ एनरोलमेंट नंबर और वहाँ पर जा देखते हैं हमारे सामने नेक्स्ट स्टेप क्या आता है। दोस्तों अगर आपने अभी वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना है। कोई प्रॉब्लम आती है तो कमेंट करके जरूर बता। जो भी स्टूडेंट पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब जरूर कर लेना है ऐसे ही लेटेस्ट न्यूज़ पाने के लिए। तो दोस्तों इसके बाद आपके सामने आ जाएगा कुछ इस तरह का इंटरफेस। यहाँ पर लिखा है Vikram university Ujjain admit card और यहाँ पर आपको सबसे पहले आपको अपना जो एनरोलमेंट नंबर है वो शो करेगा। सेकंड नंबर पर आपका जो रोल नंबर होता है वो आपको यहाँ पर शो करेगा। आपका एग्जाम का नेम जैसे कि बीए प्लान थर्ड ईयर का हमने जो कि एडमिट कार्ड चेक किया है। कॉलेज का नेम यहाँ पर आपको दिखाई दे जाएगा, आपके जो भी कॉलेज का नेम है और आपके एग्जाम का सेंटर जहाँ पर आपको एग्जाम देने जाना है वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा। यहाँ पर मैंने हाइड कर दिया है प्राइवेसी की वजह से। तो इसको यहाँ पर आप एग्जाम सेंटर आप जब अपना डाउनलोड करोगे तो यहाँ पर आपको अपना पूरी तरीके से शो करेगा। यहाँ पर आपका name, father's name, mother's name और यहाँ पर जो जेंडर जैसा कि आप देख भी पा रहे होंगे। यहाँ पर आपको सीजन अप्रैल 2020, स्टेटस आपका रेगुलर प्राइवेट जो भी आपने सेलेक्ट किया वो, मीडियम आपका जो भी होगा वो यहाँ पर सेलेक्ट वो आपको शो करेगा। यहाँ पर आपको अपना फ़ोटो शो करेगा और इसके जस्ट नीचे आपने जो सिग्नेचर अप्लाई किए थे एग्जाम फॉर्म भरते टाइम पे तो वो यहाँ पर आपको अपने जो सिग्नेचर शो करेंगे। इसके बाद में यहाँ पर पेपर की डिटेल्स यहाँ पर शो करेगी कि आपके कौन-कौन से पेपर होने वाले हैं, कौन-कौन से एग्जाम होने वाले हैं। तो वहाँ यहाँ पर आपको एग्जाम पेपर की डिटेल, आपके एग्जाम की डिटेल्स मिल जाएगी। साथ ही आपको यहाँ पर उसका एग्जाम का जो भी आपका सब्जेक्ट का पेपर होगा उसका कोड भी आपको दिखाई दे जाएगा। और यहाँ पर आपको सबसे नीचे दिखाई देगा प्रिंट, प्रिंट का ऑप्शन दिखाई देगा और प्रिंट के ऑप्शन पर आपको प्रिंट निकाल लेना होगा क्लिक करके। तो ये है आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का पूरा पूरा प्रोसेस। अच्छे से समझ में आ गया होगा दोस्तों किस तरह से आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है। तो उम्मीद कर रहा हूँ आपको अच्छे से पूरी जानकारी समझ में आई होगी। मैंने एक एक करके स्टेप बाय स्टेप आपको समझाया है। तो प्लीज़ यार चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना है, वीडियो को लाइक जरूर कर दें दोस्तों, कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।